के 18 तारीख की हम बात करेंगे। ये मेरा रेफरल कोड है जिसे आप Unacademy प्लस कोर्सेज के लिए यूज़ कर सकते हो। वासुदेव मोही को 2019 सरस्वती सम्मान मिला है। ठीक है, तो आपको याद रखना है 2019 का सरस्वती सम्मान वासुदेव मोही को मिला है। 29वें सम्मान से सम्मानित किया गया है इन्हें। सरस्वती सम्मान 29वां एडिशन है ये, 29th addition. Sindhi लेखक हैं वासुदेव मोही और उनको उनके लघु कथा संग्रह चेकबुक के लिए, ये भी याद रखना है, चेकबुक के लिए 2019 का सरस्वती सम्मान जिसका 29th addition था उससे सम्मानित किया गया है। चेकबुक एक घरेलू सहायिका के जीवन पर प्रकाश डालती है जो अपने पति से खराब व्यवहार और गरीबी के कारण कठिनाइयों का सामना कर रही है। श्री मोही ने कविता, कहानी और अनुवाद की 25 पुस्तकें अब तक लिखी हैं। सरस्वती सम्मान में 15 लाख रुपए का नगद पुरस्कार, एक प्रशस्ति पत्र और एक पट्टिका प्रदान की जाती है। ठीक है, तो ये थे हमारी आज की पहली न्यूज़। सेकंड पे चलते हैं। भारत ने संचार उपग्रह का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है। India successfully launches communication satellite. Bharat का संचार उपग्रह जो कि है GSAT-30, ठीक है, ये आपको याद रखना है, GSAT-30 का लॉन्च हुआ है। गुयाना के एरियन 5 रॉकेट से सफलतापूर्वक प्रक्षेपित इसे किया गया है। उपग्रह GSAT-30 का उद्देश्य उच्च गुणवत्ता वाले टेलीविज़न, दूरसंचार और प्रसारण सेवाएं प्रदान करना है। इस उपग्रह KU band में भारतीय मुख्य भूमि और द्वीप कवरेज प्रदान करेगा। C band को कवर करने वाले खाड़ी देशों, बड़ी संख्या में एशियाई देशों और ऑस्ट्रेलिया के विस्तारित कवरेज प्रदान करेगा। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में विस्तारित कवरेज प्रदान करेगा। तो हमें याद रखना है GSAT-30 का भारत ने संचार उपग्रह है जो इसे सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। हरीश साल्वे इंग्लैंड वेल्स की अदालतों के लिए नए वकील चुने गए हैं। वरिष्ठ अधिवक्ता हरीश साल्वे को इंग्लैंड और वेल्स की अदालतों के लिए रानी का उच्च वकील नियुक्त किया गया है। एडवोकेट साल्वे ने 2002 तक भारत के लिए सॉलिसिटर जनरल के रूप में कार्य किया है। ये याद रखना है हमें। हाल ही में हरीश साल्वे, जिन्हें इंग्लैंड के वेल्स की अदालतों के लिए नियुक्त किया गया है, भारत के लिए किस रूप में कार्य कर चुके हैं? तो 2002 तक भारत के लिए सॉलिसिटर जनरल के रूप में ये काम कर चुके हैं। ठीक है, इन्हें कुलभूषण जाधव प्रत्यर्पण मामले में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के समक्ष भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए जाना जाता है। ओके, तो यहीं से ये बहुत ज़्यादा फेमस हुए थे।
चलिए आगे बढ़ते हैं। मुंबई अहमदाबाद के बीच तेजस एक्सप्रेस ट्रेन शुरू हो गई है। ठीक है, तेजस एक्सप्रेस याद रखना है, मुंबई अहमदाबाद के बीच नया रूट इनका। गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? विजय रूपानी। अहमदाबाद रेलवे स्टेशन पर अहमदाबाद और मुंबई सेंट्रल के बीच में तेजस एक्सप्रेस ट्रेन को हरी झंडी दिखा दी है। इसके अलावा है कृषि मंथन का पहला संस्करण। ठीक है, कृषि मंथन का पहला संस्करण अहमदाबाद में शुरू हुआ है। IIM Ahmedabad द्वारा आयोजित किया गया है। कृषि मंथन एशिया का सबसे बड़ा खाद्य और कृषि व्यवसाय ग्रामीण विकास शिखर सम्मेलन है। Largest food agriculture and rural development summit of Asia. ठीक है, IIM Ahmedabad ये इम्पोर्टेंट है, किसके द्वारा आयोजित किया गया है, ऑर्गेनाइज किसके द्वारा किया गया है? IIM Ahmedabad द्वारा, ये याद रखना है आपको। कृषि मंथन IIM Ahmedabad द्वारा आयोजित किया गया है। इसका पहला संस्करण है ये और ये गुजरात के अहमदाबाद में शुरू किया गया है। IIM के सूत्रों के अनुसार इस शिखर सम्मेलन के दौरान कार्यशालाओं में खाद्य कृषि संबंध क्षेत्रों के कामकाजी पेशेवरों के साथ छात्रों को लाभ मिल रहा है। फिर बात करते हैं अरुणाचल प्रदेश ऑर्किड की लाल सूची शुरू करेगा। अरुणाचल प्रदेश पहला राज्य बन जाएगा ऑर्किड की लाल सूची, शॉर्ट में याद रखिए, और देश का पहला राज्य अरुणाचल प्रदेश, जिसने अंतर्राष्ट्रीय स्तर के संरक्षण के लिए IUCN, ठीक है, initiative international union for conservation of nature, state listing को आरंभ किया है, क्योंकि राज्य स्तर पर IUCN के साथ समझौते ज्ञापन को शामिल किया गया है। MOU में राज्य सरकार राज्य के ऑर्किड के लाल सूची मूल्यांकन को पूरा करने के लिए IUCN के साथ सहयोग करेगी। IUCN की खतरे की प्रजातियों की लाल सूची दुनिया की जैव विविधता के स्वास्थ्य पर एक महत्वपूर्ण संकेतक है। ठीक है, तो आपको ये याद रखना है शॉर्ट में, अरुणाचल प्रदेश देश का पहला राज्य बन गया है जिसने लाल ऑर्किड सूची शामिल करी है, शुरू करी है। फिर है राजनाथ सिंह 51वीं K9 वज्र टी तोप समर्पित करेंगे। Okay, Rajnath Singh dedicates 51st K9 Vajra T guns to nation. रक्षा मंत्री डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह। गुजरात के हजीरा में L&T द्वारा बनाई गई 51st 9 वज्र स्वचालित होवित्जर तोप को राष्ट्र को समर्पित किया गया है। ठीक है, बंदूक का वजन 50 टन है और यह 43 किलोमीटर की दूरी तक क्षमता के लिए लक्ष्य रखती है। 47 kg के बम को फायर कर सकती है। L&T को आर्म्ड सिस्टम कॉम्प्लेक्स ASC से उन्नत बख्तरबंद प्लेटफॉर्मों के निर्माण और एकीकरण के लिए अत्याधुनिक परिसर है, एक अच्छा प्लेटफॉर्म है।
धोनी को बीसीसीआई की अनुबंध खिलाड़ी सूची से हटा दिया गया है। बीसीसीआई ने केंद्रीय अनुबंधों की घोषणा करी अक्टूबर 2019 से सितंबर 2020 तक की अवधि के लिए। धोनी ए श्रेणी में था, जो पिछले साल तक एक खिलाड़ी को वार्षिक रिटर्नरशिप के रूप में 5 करोड़ रुपए देता था। विराट कोहली, रोहित शर्मा, शीर्ष तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह को 7 करोड़ रुपए के उच्चतम ए ब्रैकेट में रखा गया है। मिताली राज को ग्रेड बी से ग्रेड ए के लिए आवंटित किया गया है। राधा यादव, तानिया भाटिया को मध्य ब्रैकेट में रखा गया है। सो गाइज, ये सारे जो हैं इम्पॉर्टेंट हैं, आपको याद रखने हैं, पूछे जा सकते हैं आने वाले एग्जाम में। ठीक है, तो ये था हमारा आज का current affair. Daily current affair daily update होता है, डेली देखिए, डेली जीके। इसके अलावा आज से मैं